आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Question is given Rewrite each of the following numerals with proper commas using the international place value chart Also write the number, name of each in the international system Total six parts are there सबसे पहले तो हम international place value chart या वो बना लेते थीचे स्टार्ट करते हैं once से पहला होता है once once के बाद होता है tens tens के बाद होता है hundreds hundreds के बाद होता है thousand इसके असल में column चलते हैं जैसे कि अगर हम देगे hundred once tens का एक column हो जाएगा ठीक है ये आजाता है once के अंदर once के अंदर आ जाता है इसको denote करते है h से, इसको t से और इसको o से अब इसके बाद जब आप next सुरू करेंगे तो सबसे पहले आप लिखेंगे ten thousand ठीक है thousand लिखेंगे thousand के बाद आता है ten thousand ten thousand के बाद आता है hundred thousand ठीक है और ये किसके अंदर आ जाता है ये पूरा thousand के अंदर आ जाता है separate करकर किसे clear करते हैं आपको ये पूरा part आप लिखेंगे thousand के अंदर इसको denote करते हैं simply th से ही, इसको t th से ही और इसको h th से इसके बाद जो हमारा next आएगा, it will be for millions इसमें कैसे लिखा जाता है millions में, देखे millions का लिखने के लिए पहले आप millions लिखिए फिर 10 millions, 10 millions फिर लिखा जाता है 100 millions तो यह एक और अलग कॉलम बन गया next इसके symbols हमने पहले लिख दिये हैं ठीके और इसके बाद और कुछ नहीं होता है यहाँ पर इसको फिर से लिख देते हैं, यह millions, 10 millions और यह हो जाता है 100 millions यह हमारा है international place value chart और इसी के according हमें कॉमा लगाने होते हैं international place value chart अब हम एक एक करके एक एक numbers को कॉमा देंगे और नहीं सबसे पहले 7, 3, 5, 8, 2 अब आप देखिए कैसे लिखा जाएगा इसको first part है 7, 3, 5, 8, 2, 1 अब आप इसमें देखिए तो यहाँ से अगर लिखेंगे 1, 2, 8, 5 1, 2, 8, 5, 3, 7 इसमें आएगा इसमें यह होगा 700 इसका नाम लिखेंगे 7, 100, 35,000, 35,000 और 821 यह हो जाएगा international method से और कॉमा भी लगाना है तो कॉमा लाज से 3 से पहले यहाँ पे आजाएगा कॉमा ठीक है now come to the second part of the question second part कैसे हो जाएगा इसका number है 6, 0, 5, 7, 8, 9, 4 अब इसमें भी जब कॉमा पुट करेंगे तो सबसे पहले हम कॉमा पुट कर देते 3 से पहले और फिर यहाँ फिर 3 से पहले नाम हो जाएगा इसका 6, 0, 5, 7, 0, 57, 800 800, this is 20, 8, 100, 90, और लास्ट में कैसे 4 so this is the answer of second part of the question now third part in the third part we have given the number 5, 6, 9, 4, 3, 8, 2, 1 इसमें भी कॉमा पुट करेंगे तो देखिए 3 से यहाँ पहले फिर 3 से पहले ठीक है अब इसके naming कर देते तो बहुत easy है 56 मतलब यहाँ तक आ गया हमाई पास तो यह million से हो गया तो लिख सकते हैं इसका नाम 56 million 56 million 900 9 100 43,000 43 3,000 821 8 100 21 तिये हो गया हमारे 3rd part का answer Now 4th part of the question is 3,7,5,0,2,0,9,3 सबसे पहले तो कॉमा लगा लेते हैं यहाँ पह आ जाएगा फिर 3 से पहले आ जाएगा ठीक है Now इसका नाम लिख लेते हैं यह भी millions में ही आएगा तो नेम हो गया इसका 37,000,000 37,000,500 500 2000 2000 93 93 Next हमें simply क्या करना है कुछ नहीं बस place value जो chart इंटरनेशनल इसके according numbers जहाँ पे है उसी according नाम लिख रहा है Next है 8935 8935 0064 ठीक है अब इसमें भी जैसे ही आप कॉमा पुट करेंगे इंटरनेशनल मेथट से पता लग जाता है नेम बहुत easy है इसमें क्या मिल जाएगा 89 million 300 जिस कॉलम में जो letter जाएगा जो digit जाएगी वस उसी के according नाम लिख दे 50 thousand 64 now last part of the question is sixth part ठीक है तो sixth part की भी digits को लिख लेते है 9070 9070 पिर क्या है 3006 3006 इसमें भी सबसे पहले कॉमा पुट करेंगे तो देखिए यहाँ पे आगे कॉमा फिर यहाँ 90 million आगे तो लिख सकते हैं इसको नम नेमी सिस्टम थैंक यू क्लासिक सिट्वेल से लेके NEED IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट आज चारसो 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 पर आज हे लेखिए